अपने टिकट करो सारे इधर, टिकट करो सारे इधर। चलो जी उठाओ चाय। हेलो एवरीवन, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? I hope आप बिल्कुल ठीक होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह से मैं भी ठीक हूँ। जैसा कि मैंने पहले vlog में आप लोगों के साथ शेयर किया था कि हम लोग जो है ना वो Lahore आए हुए हैं और आजकल मैं आप लोगों के साथ अपनी Lahore सीरीज़ जो है ना वही शेयर कर रही हूँ। तो जो ही मुझे टाइम मिलता है क्लिप बनाने का या कुछ शूट करने का, तो मैं फ़ौरन जो है ना वो छोटे छोटे क्लिप शूट कर लेती हूँ ताकि आप लोगों के साथ शेयर कर सकूँ। तो आज हमें Lahore आए हुए तकरीबन 5-6 दिन हो चुके हैं। तो चलें जी शुरू करते हैं अपना आज का ये vlog. मेरी सिस्टर इन लॉज़ के लॉज में से जो था ना वो एक पेशेंट जो था ना वो शेख ज़ैद हॉस्पिटल एडमिट था, तो उसका ऑपरेट हुआ। That is why हम लोग जो था ना उसकी इयादत के लिए गए और कुछ नाश्ता वगैरह लेके जो थे ना वो गए और वहाँ मैंने छोटा सा क्लिप जो था ना वो शूट किया। वापसी पे जब आए तो दोपहर के खाने का टाइम जो था वो हो चुका था और आज जो था ना फ़िश बनानी थी और फ़िश जो थी ना मैंने ही बनानी थी। तो यहाँ पे मैं बना रही हूँ जो फ़िश। एक तरफ मैंने फ़िश को जो है ना वो फ्राई कर लिया है, सिर्फ मैंने फ़िश मसाला ही लगाया है और उसको मैं सिंपल जो है ना वो फ्राई करके निकाल लूँगी और दूसरी तरफ मैं बना लूँगी उसका मसाला। उसमें प्याज, अदरक, लहसुन का पेस्ट और सब्ज़ मिर्चें, टमाटर वगैरह सब जो है ना इसको मैं ब्राउन करके तो मिक्सी में पीस लूँगी और फिर इसको भून के तो फ़िश जो है ना वो इसमें शामिल कर देंगे। और दही में मैंने शामिल किया है फ़िश मसाला, तो बस वो डाल देंगे जी और हमारी मज़ेदार सी फ़िश जो है ना वो रेडी हो जाएगी। और यहाँ पे है रात का टाइम। फिर तो मैंने कोई भी क्लिप जो था ना वो शूट ही ना किया, ना मेरे पास इतना टाइम ही था। तो बस यहाँ पे है रात का टाइम और बच्चे जो ना ऊपर वाले पोर्शन में जो था ना वो टीवी देख रहे थे। तो मैं आई देखने के लिए कि ये अभी तक सोए हैं या नहीं। काफ़ी रात हो गई थी और ये अभी तक बैठे जो थे ना वो टीवी देख रहे थे। और यहाँ पे है जी नेक्स्ट मॉर्निंग, सबको गुड मॉर्निंग। और आज Lahore में मौसम जो था ना वो शदीद किस्म का था, मतलब कि 3 बजे ही दोपहर को ही पूरा Lahore जो था ना वो फोग से या धुंध से कह लें कि छुप गया था और कुछ भी नज़र नहीं आ रहा था। तो हम लोग कहीं बाहर घूमने के लिए निकले ही ना क्योंकि मौसम बहुत ज़्यादा ख़राब था।
और फिर क्या हुआ कि नेक्स्ट डे जो था ना मौसम बहुत अच्छा था, क्लियर था, धूप निकल आई हुई थी। तो हमने क्या किया कि सोचा कि चलें जी आज करते हैं Lahore को एक्सप्लोर, थोड़ा सा विज़िट कर लेते हैं, सैर कर लेते हैं, मौसम का क्या पता। तो बस जी फिर हम पहुँचे ऑरेंज ट्रेन पे और वहाँ से सीधे हम आए अनारकली। अनारकली घूमते घुमाते फिर हम पहुँचे जी यहाँ पे आर्ट गैलरी। यहाँ पे देखा सारा कुछ, जितने भी फ़न पारे थे और बहुत अच्छा था, बड़ा देखने में भी मज़ा आया। एक तरफ ख़त्ताती थी और भी इस तरह की बहुत सारी चीज़ें जो थी ना वो हमें देखने को मिली। उसके बाद जी हम फिरते फिराते Lahore को पहुंच गए जी Lahore Musium. और चलें आज आपको मैं ना Lahore Musium की सैर कराती हूँ अपने साथ। Lahore Musium एंटर होते ही सबसे पहले तो हमने अपना सामान जो था ना वो जमा करवाया और वहाँ से बाय किए जी टिकट्स, क्योंकि सामान साथ लेके अगर हम सैर करते ना तो बिल्कुल भी कोई मज़ा नहीं आना था। तो टिकट लेके हम एंटर हो चुके हैं जी म्यूज़ियम में और चलें मिल के सैर करते हैं।
ये ज्वेलरी बॉक्स और वो सारा कुछ।
नो डाउट Lahore Lahore है। गंधारा बुद्ध मत और गंधारा की वो जो तहजीब है वो देखो पर हट।
ये बड़ा इधर से हुए थे ना।
जो मौसी की तरह लगी थी वो। What is this? Shahi Oda Sikh. आ जाओ। हमने जी पूरे म्यूज़ियम को बड़ी डिटेल के साथ देखा, हर चीज़ जो थी ना वो बड़े तवज्जो के साथ देखी और बच्चों ने बड़ा इंजॉय किया। कोई भी पोर्शन ऐसा नहीं था जो हमने छोड़ा हो या देखा ना हो। तो एंड में मैं ये बस यही कहना चाहूँगी कि जस्ट लुकिंग लाइक वाओ, बहुत मज़ा आया। और ये हमारा जो था ना वो Lahore में सेकंड विज़िट था कुछ भी देखने के लिए। तो बस काफ़ी देर जो थी ना वो हमने Lahore Museum का विज़िट किया। तकरीबन यूँ समझ लें कि हमें 3 बज गए थे इधर ही। फिर हम वहाँ से निकले और पैदल ही हम माल रोड पे आए, क्योंकि हम चाहते थे कि पैदल ही Lahore को जो है ना वो देखा जाए। कन्वेंस पे या फिर गाड़ी पे या फिर रिक्शे पे जो था ना वो इतना मज़ा नहीं आना था जितना पैदल चल के Lahore को देखने में मज़ा आना था। और Lahore की बालकनियाँ, बिल्डिंग्स और जो थे सड़कें, ये पैदल चल के देखने का जो है ना वो अलग ही मज़ा है। तो बस फिर हम पहुँचे जी एक जगह पे, और ये है जी मेरे हस्बैंड के फ्रेंड का ऑफिस। उन्होंने हमें दोपहर लंच पे जो था ना इनवाइट किया हुआ था, तो फिर हम उनके पास पहुँचे। यहाँ पे तकरीबन हमें 4 बज गए थे। फिर असर की नमाज़ भी जो थी ना मेरे हस्बैंड ने यहीं पे अदा की और उन्होंने हमें बहुत अच्छे तरीके से जो था ना सर्व किया। बहुत ही मज़ेदार किस्म का पुलाव और नो डाउट बहुत मज़े का खाना था। भूख भी लगी हुई थी और खाना भी बहुत मज़े का था। तो बस सब ने मिल के यहाँ पे खाना एंजॉय किया और अल्लाह का शुक्र किया, थोड़ा सा फ्रेश हुए और चल चल के ना हम थक भी बहुत गए थे। <laughs> तो बस फिर इसके बाद हमने जो था ना वो चाय वगैरह पी और नमाज़ वगैरह पढ़ी। और इन लोगों का जो मोबाइल एसेसरीज़ का अपना कारोबार है और चाइना के साथ जो था ना ये इनकी डीलिंग थी। तो यहाँ पे इन्होंने बड़ा ज़बरदस्त किस्म का चाइनीज़ जो बर्तन थे उनका एक पूरा सेट ऑफिस में रखा हुआ था, जो कि बहुत ही खूबसूरत लग रहा था। तो मैंने आप लोगों के लिए भी इसे शूट कर लिया। तो बस ये बड़ा हमने रिलैक्स होके खाना वगैरह खाया और फिर जो चाय आई ना तो क्या ही बात थी, चाय बहुत मज़े की थी, बहुत ही टेस्टी थी। और जिस दिन से मैं Lahore आई हुई हूँ ना तो आज मुझे यूँ समझ लें कि एक अच्छी चाय जो थी वो पीने को मिली और मैंने तो बड़ी तसल्ली के साथ इंजॉय कर कर के चाय को जो था ना वो <laughs> पिया था और मुझे ऐसे लग रहा था जैसे ये मेरी ना आखिरी चाय है जो मुझे मिल रही है। तो खैर जी फिर यहाँ काफ़ी देर बैठे रहे और फिर शाम का टाइम हो गया तकरीबन मगरिब से पहले का। तो हम पहुँचे जी चमन आइसक्रीम खाने, जो चमन आइसक्रीम बहुत फ़ेमस होती है। तो वैसे तो फ़ेमस तो बहुत है, लेकिन मुझे तो कुछ ख़ास इसका जो था ना वो पसंद नहीं आई। बच्चे थे साथ तो बच्चों को ज़ाहिर बात है वो तो हमने फिर खिलानी खिलानी थी। फिर सबने मिल के आइसक्रीम इंजॉय की। सारा दिन Lahore घूम घुमा के और इंजॉय करके तो अब हमारा वापसी का सफ़र जो है ना वो स्टार्ट होता है। और हमारा जो आना जाना है ना कहीं भी, वो हम ज़्यादातर ऑरेंज ट्रेन से ही आ जा रहे हैं और इसी से इंजॉय कर रहे हैं। तो बस जी हम अपने स्टेशन पे पहुंच चुके हैं। यही तक है मेरा आज का ये vlog. I hope कि आपको पसंद आएगा। अगर मेरे channel पे आप नए हैं तो, और अगर आपने channel को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ channel को कर लें जी सब्सक्राइब। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा और मुझे दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।